लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने नेशनल गर्ल चाइल्ड डे के दिन ऐलान तो कर दिया कि अब पुलिस की भर्ती में महिलाओं के लिए 15% आरक्षण होगा नॉन गजेटेड पोस्ट के लिए, लेकिन जेकेएसएसबी जो Jammu Kashmir पुलिस के Sub-inspector की भर्ती पहली बार रिक्रूटमेंट कर रही है, उनका, उनके ऑफिशियल्स का ये सवाल है कि आदेशनामा कहाँ है, नोटिफिकेशन कहाँ है, ऑर्डर कहाँ है। कई सारी वो महिला एस्पिरेंट्स जिन्होंने Jammu Kashmir पुलिस में Sub-inspector की भर्ती के लिए अप्लाई किया था, उन्होंने जब जेकेएसएसबी के दफ्तर में भी बार-बार कॉल करके ईमेल डालकर ये जानने की कोशिश की कि आखिर 15% रिजर्वेशन की जिसकी बात लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने जनवरी 2022 में की थी, वो रिजर्वेशन क्या जेकेएसआई की इस रिक्रूटमेंट के ऊपर एप्लीकेबल होगी या नहीं होगी, तो उसके जवाब में हमने भी जब जेकेएसएसबी के ऑफिशियल से बात की तो उन्होंने कहा कि अब तो एग्जाम भी कंडक्ट हो चुके हैं, अभी तक कोई ऐसा आदेश, अभी तक कोई ऐसी नोटिफिकेशन हमारे साथ शेयर नहीं की गई है। हमने तो डिपार्टमेंट से कंसल्ट करने की, कंसल्ट भी किया, हमने भी ये सवाल रेज किया कि अगर कोई ऐसी रिजर्वेशन है, अगर रिजर्वेशन को इम्प्लीमेंट करना है इस रिक्रूटमेंट के ऊपर तो हमें बता दिया जाए, लेकिन ऐसा कोई भी जवाब नहीं मिला, जिसके नतीजे में अब चूंकि एग्जाम्स कंडक्ट हो चुके हैं तो अब ये 15% रिजर्वेशन का रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट भी उन जेकेएसएसबी के ऑफिशियल्स का एक कहना है कि इस रिक्रूटमेंट के ऊपर नहीं लगाया जा सकता। यानी कि इस रिक्रूटमेंट में जो ऑलरेडी एडवर्टीजमेंट के टाइम पर रिजर्वेशन के कुछ क्राइटेरियाज बता दिए गए थे, केवल वही क्राइटेरियाज एप्लीकेबल होंगे महिलाओं के लिए। ये 15% जो रिजर्वेशन लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने अनाउंस की थी, ये इन 1200 पोस्ट के ऊपर एप्लीकेबल नहीं है। जेकेएसआई की भर्ती की बात की जाए तो ये शुरू से ही कंट्रोवर्सी का बायस बनी रही। पहले ही प्रदर्शन जम्मू में शुरू हो गए, जिसमें ये कहा गया कि जो जेकेएसआई की एडवर्टीजमेंट निकाली गई है 800 पोस्ट के लिए, उसके लिए एज के अपर क्राइटेरिया को रिलैक्स कर दिया जाए। रिलैक्सेशन की मांग 33 साल तक की थी, लेकिन लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने नवंबर 2021 में 10 नवंबर 2021 को ट्वीट करके ये कहा कि हम पोस्ट को 800 से बढ़ाकर 1200 कर रहे हैं और अपर एज क्राइटेरिया को 28 से 30 कर रहे हैं। उसके बाद कई सारे एस्पिरेंट्स कैट में चले गए और कैट में चले जाने के बाद कुछ एस्पिरेंट्स को ढील भी दी गई उम्र को 33 साल तक करते हुए। कई सारे एस्पिरेंट्स को कैट ने ये कहा कि आप इस इम्तिहान में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आप फॉर्म भर सकते हैं। अब जेकेएसएसबी का ये कहना है कि जेकेएसआई के एग्जाम्स तो कंडक्ट हो चुके हैं, लेकिन जिस आरक्षण की बात की गई थी और जिस आरक्षण की बात केवल इसलिए की गई थी क्योंकि जब आप आंकड़ों की ओर नजर दौड़ाते हैं तो आपको देखने को ये मिलता है कि Jammu Kashmir पुलिस फोर्स में महिला पुलिसकर्मी का नंबर, महिला पुलिसकर्मियों का नंबर बहुत कम है। देश भर के कंपैरिजन में जब आप आंकड़ों की ओर नजर दौड़ाते हैं और वही आंकड़े जो कि पार्लियामेंट में भी पेश किए गए हैं, तो आपको ये नजर आता है कि जितने थानों में महिला पुलिसकर्मी होनी चाहिए वो महिला पुलिसकर्मी नहीं है Jammu Kashmir में। एक बड़ी डेफिशिएंसी है महिला पुलिसकर्मियों की।
इसी वजह से लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने भी जिस समय नेशनल गर्ल चाइल्ड डे के दिन ये अनाउंस किया था कि 15% रिजर्वेशन महिलाओं के लिए पुलिस फोर्स में नॉन गजेटेड पोस्ट के लिए की जाएगी, उस समय एक उम्मीद की किरण ये जागी थी कि जो कमी है उस कमी को पूरा किया जाएगा। लेकिन Sub-inspector की 1200 पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट होती है और उसमें ये 15% की रिजर्वेशन एप्लीकेबल नहीं होती। ये एक बड़ा सवाल खड़ा करता है कि फिर ये रिजर्वेशन अब आखिर लागू होनी कब शुरू होगी, क्योंकि जनवरी में अनाउंसमेंट हुई थी, अभी जैसे कि आप जानते हैं कि अप्रैल का महीना चल रहा है, अभी तक उसको लेकर हमारे जानकार सूत्रों का यही कहना है कि कोई फॉर्मल ऑर्डर, कोई फॉर्मल नोटिफिकेशन जारी नहीं की गई है। इसके साथ साथ में अगर बात की जाए उन महिलाओं की जो अभी भी प्रिपेयर कर रहे हैं कि आरक्षण नहीं भी हो, उसके बावजूद भी क्योंकि मौका मिला है और 1200 पोस्ट एडवर्टाइज हुई हैं, हम चाहते हैं कि हम Sub-inspector की इस भर्ती में हम सिलेक्ट हों। इसके लिए कई सारी महिलाएं ट्रेनिंग कर रही थी, फिजिकल टेस्ट भी आप जानते हैं कि इसका एक हिस्सा है इस रिक्रूटमेंट प्रोसेस का। तो उसको लेकर जो महिला एक्टिविस्ट, जो महिलाएं बाकी महिलाओं को ट्रेन करने का काम कर रही थी, उन्होंने Straight Line को अप्रोच किया और उन्होंने बताया कि किस तरीके से उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है महिलाओं को ट्रेनिंग देने के लिए। ग्राउंड ढूंढने के लिए वो जाते हैं, ग्राउंड में जहां पर वो पहले ट्रेनिंग करवा रहे थे वहां पर उनको क्या कहा जाता है कि आप परमिशन दिखाएं। किसी कॉलेज के ग्राउंड में अगर वो अप्रोच करते हैं कि यहाँ पर हम महिलाओं को ट्रेन कर सके, उन्हें रिक्रूटेबल बना सके, तो वहां पर उनसे कहा जाता है कि परमिशन लाइए, यहाँ पर अलाउड नहीं है, यहाँ पर ये नहीं किया जा सकता, यहाँ पर वो नहीं किया जा सकता। यहाँ तक कि उनका ये भी कहना है कि हमने इस बात को, इस परेशानी को principal secretary higher education Rohit Kansal के पास भी पहुंचाया और उन्होंने भी इसका सीरियस नोटिस नहीं लिया, जिस वजह से काफी परेशानी आ रही है उन महिलाओं को जो प्रिपेयर कर रही थी Sub-inspector की इस भर्ती के लिए कि उन्हें ट्रेनिंग अगर मुफ्त में ट्रेनिंग दी जा रही है तो वो ट्रेनिंग आखिर ले कहां पर। आप सोचिए कि जहां एक तरफ महिलाओं के सशक्तिकरण की भी बात की जा रही है, महिलाओं को पुलिस फोर्स में एड ऑन करने की बात की जा रही है, महिलाओं के लिए रिजर्वेशन की बात की जा रही है, इन सभी सिनेरियोज को आप एक तरफ रखें और दूसरी तरफ देखें कि हकीकत में हो क्या रहा है। हो ये रहा है कि रिजर्वेशन तो अनाउंस कर दी गई है, लेकिन वो इस लार्ज भर्ती के लिए ये पहली बार होने जा रहा है कि जेकेएसएसबी जेकेएसआई की रिक्रूटमेंट करने जा रही है। अक्सर ये रिक्रूटमेंट पुलिस बोर्ड्स किया करते थे। इस, इस रिक्रूटमेंट में वो 15% आरक्षण अभी तक एप्लीकेबल नहीं है और जेकेएसएसबी के ऑफिशियल्स का भी यही कहना है कि अभी तक चूंकि एप्लीकेबल नहीं है और एग्जाम हो चुके हैं तो आगे भी एप्लीकेबल नहीं होगा। उसके अलावा ट्रेनिंग के लिए अगर आपको जाना है तो ग्राउंड्स आपके लिए अवेलेबल नहीं है। प्रिंसिपल हायर एजुकेशन तक, प्रिंसिपल सेक्रेटरी हायर एजुकेशन तक आप ये बात पहुंचाते हैं और उनके कानों पर जूं तक नहीं रेंगती। इसका नतीजा ये निकलता है कि वो महिला एस्पिरेंट्स ये कहने पर मजबूर हो जाती हैं कि सरकार जो कहती है और सरकार जो करती है दोनों में जमीन आसमान का अंतर है।